हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। रोज़ रोज़ एक ही जैसा काम करके हम थक भी जाते हैं, बोर भी हो जाते हैं, लेकिन एक ही जैसा काम अगर थोड़ा सा tips के थ्रू करें ना, काम हमारा एकदम आसान हो जाएगा। ऐसे ही कुछ छोटे छोटे useful kitchen tips शेयर करूँगी फ्रेंड। उम्मीद करती हूँ ये tips आप लोगों को काम आएगा। पहला जो tips है फ्रेंड, सुई में धागा डालना बहुत ही ज़्यादा दिक्कत भरी काम होती है। अगर घर में बुजुर्ग लोग हो तो उसको ये तकलीफ़ और भी ज़्यादा होती है। इस तरह का जो कैन आते हैं ना, हम कोल्ड ड्रिंक्स खाते हैं या जो कोल्ड कॉफ़ी खाते हैं, इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है मैंने अलग कर लिया है। हमारे घर में जो इलेक्ट्रिक का वायर होते हैं, इसके अंदर जो इस तरह का तंबे का तार होते हैं ना, देखिए मैंने यू शेप में इसको फोल्ड करके ले लिया है। जो कैन वाला मैंने हिस्सा हिस्सा बाहर इस तरह से निकल कर लिए थे, उसके ऊपर तंबे का तार इस तरह से देकर सेलो टेप की मदद से अच्छे तरीके से लगा लेंगे। ये हमारा एक बहुत ही ऑर्गेनाइज़र, बढ़िया ऑर्गेनाइज़र तैयार हो गया है। जब भी हमें सुई में धागा डालना हो, छोटा सा छोटा सुई में भी फ्रेंड आसानी से देखिए हम धागा डाल सकते हैं। कोई भी झंझट करने की बात ही नहीं है फ्रेंड। हमारे घर में जो बुजुर्ग माँ होते हैं ना, उसको ये तकलीफ़ ज़्यादा होती है, ये भी आराम से सुई में धागा डाल सकते हैं। देखिए मैंने तंबे का तार के अंदर सुई को डाल दिया है। फिर जो धागा है, धागा को भी तंबे के जो तार है ना, इसके अंदर डालकर सुई को बाहर निकाल लेंगे। कितना बढ़िया तरीके से हम सुई में धागा डाल सकते हैं और ये जब भी आपको ज़रूरत हो तो यूज़ कर सकते हैं। चलिए अगला tips हम देख लेते हैं। इस तरह का जो टूथपेस्ट हम यूज़ करते हैं, खाली हो जाने से हम टूथपेस्ट का खाली पैकेट फेंक देते हैं, लेकिन इसके अंदर होता है बहुत सारा टूथपेस्ट। आप इस तरह से ले लीजिए पुराना एक फॉक। फॉक लेकर क्या करेंगे, टूथपेस्ट का नीचे वाला हिस्सा इस तरह से हमें खींचना पड़ेगा। पहले आप अच्छे तरीके से ढक्कन को बंद करके लीजिएगा, नहीं तो टूथपेस्ट बाहर निकल जाएगा। फिर धीरे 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 आप इस तरह से खींचेंगे ना, जो अगर थोड़ा सा भी टूथपेस्ट अंदर नीचे मौजूद है वो आसानी से ऊपर चला आएगा और आप दो तीन दिन आराम से उस टूथपेस्ट को यूज़ कर पाएंगे। इससे आपका थोड़ा सा पैसा का भी बचत हो जाएगा। देखिए इस तरह से खींचने के बाद मैं टूथपेस्ट का जो खाली पैकेट है ना, इस तरह से फोल्ड कर ले रही हूँ। देखिए इस तरह से फिर खोल कर दिखा रही हूँ। इसके अंदर देखिए कितना सारा टूथपेस्ट मौजूद है। अच्छे लगे तो tips आप भी ज़रूर अप्लाई करके देखिएगा। चलिए अगला नेक्स्ट टिप हम देख लेते हैं। इस तरह का जो हमारे घर में टोमेटो केचप का खाली पैकेट रहता है, खाली होने से हम इसको फेंक देते हैं, लेकिन टोमेटो केचप खाली होने के बाद उसका जो पैकेट है भूल कर भी आप मत फेंकिएगा, ये बहुत ही काम में आने वाला है फ्रेंड। तो चलिए कैसे यूज़ करेंगे। पहले तो टोमेटो केचप का जो खाली पैकेट है अच्छे तरीके से हम इसको पानी की मदद से धो लेंगे। फिर क्या करेंगे, इसके अंदर पानी इस तरह से भर कर लेना पड़ेगा। पानी भरने के बाद इसका जो ढक्कन है ना फ्रेंड, इसको ढक्कन को क्या करेंगे, टाइट करके हम बंद कर देंगे। तो चलिए इसको हम कैसे और कहाँ पर यूज़ करते हैं देख लेते हैं। मैंने इसको डीप फ्रीज में एक घंटे के लिए रख देंगे इस तरह से। एक घंटा बाद फ्रेंड इसको बाहर निकल रही हूँ। देखिए अंदर जो पानी था एकदम से बर्फ़ जैसा जम गया है। तो इसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं? कई बार होता है क्या हाथों में पैरों में हमें लग जाता है, फूल जाते हैं, सूजन होने लगता है, बहुत ही दर्द करते हैं, तो डॉक्टर जो है रिकमेंड करते हैं आइस सेक देने के लिए। इसके लिए हम हमें चाहिए जो आइस पैक होता है, जो बहुत ही महंगा होता है, हर घर में मौजूद ही नहीं होता है। इस तरह से आप टोमेटो केचप के खाली पैकेट को आइस पैक के थ्रू यूज़ कर सकते हैं। दर्द वाला जगह पर आराम मिलेगा, दर्द भी कम हो जाएगा। तो चलिए अगला नेक्स्ट टिप हम ले, देख लेते हैं। मैंने यहाँ पर ले लिया है फ्रेंड एक बर्तन। बर्तन के अंदर जो चावल हम खाते हैं वही चावल दो चम्मच के करीब डाल दिया है और थोड़ा सा फ्रेश कच्चा नीम पत्ता डाल दिया है। पानी की मदद से क्या करेंगे फ्रेंड, अच्छे तरीके से हम इसको दो तीन बार वॉश कर लेंगे। फिर एक कप करीब पानी हम इसमें डाल दिया है। गैस के ऊपर चढ़ाकर इसको पाँच छः मिनट के लिए अच्छे तरीके से बॉईल कर लेंगे। इसके कलर चेंज हो गया है। देखिए पानी का नीम पत्ता और चावल का जो उपकारी गुण है पानी में चला आया है। आप क्या करेंगे फ्रेंड, गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा कर लेंगे। जब ठंडा हो जाएगा ना मिश्रण, तब क्या करना होगा फ्रेंड, हमें चाहिए यहाँ पर एक छन्नी। छन्नी की मदद से इस पानी जो है ना इसको हमें छान कर लेना पड़ेगा और जो चावल है इसको मत फेंकिएगा, आप चिड़िया को खाने के लिए दे सकते हैं। ये जो पानी हमें मिला है ना फ्रेंड, बहुत ही यूज़फुल होने वाला है और बहुत ही महंगा जो चीज़ हम मार्केट से ख़रीदते हैं। तो हम मैंने यहाँ पर ले लिया है एक स्प्रे बोतल। इस तरह से कोई भी आप स्प्रे बोतल ले लीजिएगा। इसके अंदर ये जो पानी है ना इसको इस तरह से भर कर ले लीजिएगा। आप चाहे तो इसको सात दिन के लिए इस तरह से यूज़ कर सकते हैं, बनाकर ख़राब नहीं होगा, फ्रिज में रखिएगा। तो इसको हम कैसे यूज़ करेंगे, कहाँ पर, चलिए देख लेते हैं। गर्मियों में फ्रेंड हम सभी लोग ही परेशान हो जाते हैं, घमौरिया होते हैं, ऑयली हो जाते हैं स्किन। इस तरह से आप एक घर पर ही टोनर बनाकर यूज़ करेंगे ना तो पिंपल का जो समस्या है ख़त्म हो जाएगा, घमौरिया नहीं होगा, आपका जो त्वचा है, चेहरा है एकदम से फ्रेश रहेगा, ग्लो करने लगेगा, क्योंकि इसके अंदर चावल के पानी मौजूद है, नीम पत्ता है जो बैक्टीरिया ख़त्म करेगा। इसके लिए आपके चेहरे पर, मुंह पर पिंपल नहीं आएगा। मैं खुद ट्राई करती हूँ, आप भी ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि कोई भी केमिकल मिलावट नहीं है।
अगला जो tips है फ्रेंड, मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कटोरी। कटोरी के अंदर डाल रही हूँ थोड़ा सा टूथपेस्ट। देखिए फिर हमें क्या करना होगा फ्रेंड, मैं यहाँ पर ले लिया है एक लहसुन। लहसुन को इस तरह से छील कर ले रही हूँ। यहाँ पर मैंने एक ग्रेटर की मदद से जो मैंने लहसुन लिए हैं ना, लहसुन को हमें यहाँ पर ग्रेट करके ही लेना पड़ेगा फ्रेंड, इस तरह से। देखिए फ्रेंड, इस तरह से मैं इसको ग्रेट करके ले लिया है। इसके अंदर डाल रही हूँ थोड़ा सा वाइट विनेगर। देखिए मैं दो चम्मच के करीब वाइट विनेगर डाल दिया है। आप मैं ले रही हूँ बोरिक पाउडर। बोरिक पाउडर आप किसी भी मेडिसिन शॉप में या ग्रोसरी शॉप में आपको मिल जाएगा। दो चम्मच के करीब मैं इसमें डाल रही हूँ बोरिक पाउडर। फिर क्या करना होगा फ्रेंड, सारी चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिला लेंगे। देखिए इस तरह से हम जो चीज़ इसमें ऐड किए हैं ना, सभी के चीज़ के स्ट्रॉन्ग एक गंध है। जो कोलगेट हमने डाला है या वाइट विनेगर, लहसुन, फिर हमें क्या करना होगा, इस तरह से छोटे-छोटे करके हम बहुत सारे गोलियां बना लेंगे। इसको हम कहाँ पर और कैसे यूज़ करेंगे फ्रेंड, हमारे घर से बहुत सारे मुश्किल आसान होने वाला है टिप tips की मदद से। हम जिससे ग्रोसरी शॉप रखते हैं ना, दाल मसाला, वहाँ पर ना कॉकरोच छिपकली बहुत ही ज़्यादा होता है। वहाँ पर एक गोली रख दीजिएगा, कभी भी छिपकली कॉकरोच नहीं आएगा। और हमारे घर में रात के टाइम देखा जाता है गैस ओवन में छिपकली कॉकरोच घूमते रहते हैं, वहाँ पर भी एक दे दीजिएगा। आप कोई भी वॉल में दे सकते हैं जहाँ पर आपका छिपकली रहते हैं, तो इसका जो गंध है, गंध के कारण कभी भी कॉकरोच छिपकली उस जगह पर नहीं आएगा। छोटा सा tips है फ्रेंड, लेकिन है बहुत ही कमाल का tips. ज़रूर आप भी अप्लाई करके देखिए फ्रेंड, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। आपके घर से कॉकरोच छिपकली पूरे भाग जाएंगे। पंद्रह दिन के लिए ये अच्छा गंध रहेगा। अगला जो tips है फ्रेंड, कई बार होता है क्या, छोटे-छोटे चूड़ी जो होते हैं या शाखा होते हैं हम तो पहन लेते हैं, लेकिन बड़ा-बड़ा पहन लेंगे काम करने में दिक्कत होगी, वो टूट जाएगा। लेकिन छोटे वाला जो चूड़ी होते हैं ना, इसको खोलने में बहुत ही ज़्यादा तकलीफ होती है। इसके लिए आप क्या कीजिएगा, थोड़ा सा ले लीजिएगा आप यहाँ पर साबुन या जो हैंड वॉश, इसकी मदद से ना फ्रेंड आसानी से आप कोई भी छोटी से छोटी चूड़ी को आप खोल पाएंगे। इसके, इससे आपका हाथों में कोई भी दर्द नहीं होगा। देखिए कितना बढ़िया तरीके से मैं खोल रही हूँ, देख सकते हैं हाथ भी हमारा दर्द नहीं हुआ है और काम भी कितना आसान हो गया है। तो आप भी अप्लाई करके ज़रूर देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अगला tips हम देख लेते हैं। इस तरह का रूमाल हमारे सभी के घर में होता है। मैं यहाँ पर रूमाल ले लिया है, आप चाहे तो कोई भी पुराना कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड। देखिए मैं इसको गोल करके राउंड करके नहीं काट रही हूँ, आप चाहे तो जो प्रेशर कुकर का ढक्कन है उसको रख कर राउंड करके काट सकते हैं। फिर इसको फोल्ड करके इसको बीच में से इस तरह से मैं काट लगा रही हूँ।
इसको हम कैसे यूज़ करेंगे फ्रेंड, कहाँ पर? हमारे घर में जो प्रेशर कुकर का ढक्कन है ना, इसको जो सीटी वाला पार्ट है, सीटी को इस तरह से खोलने के बाद इस रुमाल को सेट कर देंगे। फिर हम कैसे यूज़ करेंगे फ्रेंड, प्रेशर कुकर में जब भी हम दाल सब्जी तरकारी बनाते हैं ना, सीटी उठने के समय दाल सब्जी तो बाहर निकलते हैं, प्रेशर कुकर के जो ढक्कन होते हैं ना फ्रेंड, एकदम से गंदा हो जाते हैं। खाना बनाने के तुरंत बाद ही तो हम इसको क्लीन नहीं करते हैं, कुछ देर रख देते हैं। इससे जो होता है प्रेशर कुकर का जो ढक्कन है, खाना एकदम से सूख जाते हैं, क्लीन करने में बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ होती है। अगर हम इस तरह से कपड़ा लगा कर रखेंगे तो प्रेशर कुकर का ढक्कन क्लीन रहेगा और कपड़ा हमें क्लीन करने के लिए ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो एक ही कपड़ा से बहुत दिन यूज़ कर सकते हैं, धोने के बाद आप इसको रीयूज़ कर पाएंगे। अगला जो tips है फ्रेंड, हम तो सभी लोग ही फ़ोन चार्ज देते हैं। कई बार इस तरह से फ़ोन को रखने से क्या होता है फ्रेंड, फ़ोन ना हमारे गिर जाते हैं कई बार, या हम होटल जाते हैं, होटल में स्विच बोर्ड के पास कोई टेबल नहीं रहता है तो बहुत ही दिक्कत होती है। तो इस समस्या को कैसे हम समाधान कर सकते हैं, नहीं तो फ़ोन अगर गिर जाएगा तो बहुत सारा नुकसान हो जाएगा। हमारे घर में जो इस तरह का पुराना मास्क होता है, कोई भी कपड़े का पुराना मास्क आप ले लीजिएगा। फिर हम इस तरह से मास्क को क्या करेंगे फ्रेंड, हमारे चार्जर जो है ना, चार्जर के अंदर मास्क को हमें डालना पड़ेगा। देखिए इस तरह से मैं मास्क को डालकर चार्जर को इस तरह से लगा रही हूँ स्विच बोर्ड के अंदर। फिर जब भी हमें फ़ोन चार्ज करना हो तो हमारा जो मास्क है, मास्क के अंदर इस तरह से अगर हम चार्जर को इस तरह से फ़ोन को रख देंगे ना, तो फ़ोन हमारे कभी भी गिरने की खतरा नहीं रहेगा, अच्छे तरीके से चार्ज भी हो जाएगा और बहुत सारा पैसे का भी हम बचत कर पाएंगे, क्योंकि फ़ोन अगर गिर जाता तो हमारे बहुत सारा पैसा खर्च हो जाती। अगला जो tips है फ्रेंड, मैंने यहाँ पर एक बर्तन ले लिया है, बर्तन के अंदर डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब वाइट विनेगर। फिर क्या करेंगे फ्रेंड, इसके अंदर डाल रही हूँ थोड़ा सा कोलगेट। अच्छे तरीके से हमें ना इसको मिलाना होगा। वाइट विनेगर और जो कोलगेट है, एक पुराना टूथब्रश की मदद से मैं अच्छे तरीके से मिलाकर ले रही हूँ। अब फ्रेंड इसको हम कैसे यूज़ करेंगे तो चलिए देख लेते हैं। फ्रेंड हमारे घर में जो इस तरह का शाखा होते हैं ना, जब भी हम बर्तन धोते हैं, सब्जी वगैरह काटते हैं ना, ये बहुत ही ज़्यादा गंदा हो जाते हैं फ्रेंड। देखिए देखने में कितना ज़्यादा बुरा लग रहा है। इसको हम क्लीन करने जाए तो बहुत ही समय लगता है। इस तरह से आप एक मिश्रण बना लीजिएगा। इस मिश्रण को क्या कीजिएगा, अच्छे तरीके से लगाने के बाद एक दो सेकेंड के लिए इस तरह से घिसिएगा। सारे जो गंदगी है शाखा के ऊपर वो एकदम से क्लीन हो जाएगा। आप चाहे तो गोल्ड का जो ज्वेलरी है इस तरह से क्लीन कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन होता है फ्रेंड और नए जैसा चमक आ जाते हैं। देखिए मैंने इस तरह से एक मिनट के लिए अच्छे तरीके से घिस लिया है। सारे जो गंदगी है, काला जो निशान आ गया था, सब क्लीन हो गया है। मैं एक साफ पानी से आप लोगों को धोकर दिखा रही हूँ फ्रेंड, देख सकते हैं। ये जो tips है फ्रेंड हंड्रेड परसेंट काम करती है, आप ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, एकदम से नए जैसा हो जाएगा आपका ये शाखा या गोल्ड का ज्वेलरी। तो ये छोटे छोटे tips अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी काम आए फ्रेंड तो ज़रूर मुझे एक लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मेरे ये वीडियो आप कौन सी गांव या शहर से देख रहे हो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। तो चलिए अगला नेक्स्ट टिप हम देख लेते। प्रेशर कुकर में हम सभी लोग ही खाना पकाते हैं क्योंकि समय भी कम लगता है, गैस खर्च भी कम होता है। लेकिन एक बात क्या होता है फ्रेंड, प्रेशर कुकर धोने के बाद जब भी हम गैस के ऊपर रखते हैं ना, इसके अंदर बहुत सारा पानी रहता है। हम इस तरह से पानी को निकल कर भी लेते हैं, फिर भी देखा जाते हैं क्या अंदर में थोड़ा सा पानी रह ही जाते हैं, जिसको हम प्रेशर कुकर जब भी गैस के ऊपर रखें गर्म करने में बहुत समय लगता है, इससे गैस खर्च भी ज़्यादा होते हैं। तो ये छोटा सा काम कीजिए फ्रेंड, जब भी आप प्रेशर कुकर धोने के बाद गैस पे चढ़ाए, एक कपड़ा ले लीजिए या तवा ले लीजिए, अच्छे तरीके से प्रेशर कुकर को पोंछ लीजिए। देखिए पानी सारा गायब हो जाएगा, जल्दी ही प्रेशर कुकर गर्म हो जाएगा। नहीं तो आप प्रेशर कुकर जब भी गैस के ऊपर चढ़ाए इस तरह से उल्टा करके एक दो सेकंड के लिए रख दीजिएगा। जल्दी देखिएगा आपका प्रेशर कुकर गर्म हो जाएगा, इससे आपका गैस खर्च थोड़ा सा बच जाएगा फ्रेंड। तो चलिए अगला जो नेक्स्ट टिप है फ्रेंड हम देख लेते हैं। फ्रेंड जब भी इस तरह का अरबी की सब्जी या साग हम काटते हैं ना, क्या होता है फ्रेंड, हम हाथों में एक खुजली जैसा होने लगता है। आपने कभी एक बोतल एक सेफ्टी पिन की मदद से इस तरह से अरबी की सब्जी या साग को काटे हैं? देखिए एक सेफ्टी पिन एक बोतल के मदद से किस तरह से हम अरबी की साग को काट सकते हैं, चलिए देख लेते हैं। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक बोतल, बोतल के ऊपरी वाला हिस्सा इस तरह से काट लेंगे। फिर क्या करेंगे, बोतल को इस तरह से हमें काटना पड़ेगा। देखिए मैंने यहाँ पर एक बोतल काट ले लिया है रेडी करके। इस तरह से देखिए हमें करना होगा, अब देख लीजिए तो अच्छा होगा। बोतल तो हमारा रेडी हो गया है, अब हम इसको कैसे यूज़ करेंगे। मैंने जो सेफ्टी पिन ले लिया है, सेफ्टी पिन को बोतल के ऊपरी हिस्से में इस तरह से लगा देंगे। कई बार जब भी हम नए नए गृहस्थी के काम करते हैं, सब्जी वगैरह काटते हैं ना, उंगली कटने की खतरा रहती है फ्रेंड। और इस तरह का जो सब्जी है हाथों में तो खुजली होती है, मैंने पहले ही बोला है, इस तरह के सब्जी हाथ बिना लगाए आप आराम से काट सकते हैं, आपको हाथों में खुजली नहीं होगा। बोतल के अंदर इस तरह से आप अरबी को जो साग है, पत्ते वाला साग, इस तरह से डाल दीजिएगा। इस तरह से देखिए मैंने डाल दिया है। अब क्या करेंगे, आप चाहे तो सेफ्टी पिन को इस तरह से पकड़ सकते हैं, इससे आपका साइड में उंगली नहीं जाएगा और उंगली कटने का भी खतरा नहीं रह-, नहीं रहेगा। आप छोटे-छोटे करके बारीक तरीके से काट पाएंगे। देखिए साग को बहुत ही आस-, आसान tips है फ्रेंड, आप ज़रूर अप्लाई करके देखिएगा।
देखिए मैं इस तरह से काट रही हूँ। कितना आसान सा tips है ना, हाथों में भी खुजली नहीं होगा और हमारा हाथ कटने का भी खतरा नहीं रहेगा। तो अच्छे लगे tips आप भी अप्लाई करके देखिएगा। चलिए अगला tips देख लेते हैं। अगला जो tips है फ्रेंड, मैंने यहाँ पर ले लिया है एक बर्तन, स्टील का बर्तन, कोई भी पुराना बर्तन ले लीजिएगा। फिर मैंने ले लिया है साबुन। आप कोई भी जो डेटॉल या लाइफ बॉय, सेवलॉन, इस तरह का जो एंटीसेप्टिक सोप होता है ना, वही साबुन ले लीजिएगा तो बहुत ही अच्छा होगा। फिर एक ग्रेटर की मदद से क्या करेंगे फ्रेंड, अच्छे तरीके से ना हमें इस तरह से ग्रेट करके लेना पड़ेगा। देखिए इस तरह से ग्रेट करके मैं ले रही हूँ। साबुन जो है ना, पाँच रुपया वाला साबुन को अच्छे तरीके से ग्रेट करके हमने ले लिया है। इस साबुन को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड, वही आपको बताऊंगी। बढ़िया एक tips है फ्रेंड, उम्मीद करती हूँ आपको भी ये tips काम आएगा। साबुन हमारा पूरा ग्रेट करना हो गया है। अब क्या करेंगे, इसके अंदर डाल देंगे पानी। मैं यहाँ पर थोड़ा सा नॉर्मल पानी डाल रही हूँ। फिर क्या करेंगे, अच्छे तरीके से चम्मच की मदद से हमें इसको मिलाना होगा। फिर हम इसको रख देंगे आधा घंटे के लिए। आधा घंटे रखने से क्या होगा फ्रेंड, हमारा जो साबुन है ना, पानी की मदद से अच्छे तरीके से घुल जाएगा। देखिए पानी में अच्छे तरीके से नरम हो गया है, घुल गया है साबुन हमारा। अब ना छोटा सा एक काम करेंगे, मैं इसके अंदर डाल रही हूँ फ्रेंड, देखिए वाइट विनेगर। थोड़ा सा ही आप वाइट विनेगर डालेंगे तो क्या होगा, लंबे टाइम के लिए हम इसको यूज़ करें कर पाएंगे, ख़राब नहीं होगा। वाइट विनेगर डालने के बाद भी फ्रेंड हमें अच्छे तरीके से मिलाना होगा। साबुन तो हमारा रेडी हो गया है। एक छन्नी ले लीजिएगा। अगर छन्नी की मदद से हम इस तरह से छान कर लेंगे ना फ्रेंड, तो कोई भी साबुन का छोटे-छोटे जो पार्ट होता है, छोटा-छोटा पार्ट इसके अंदर नहीं रहेगा। देखिए बारीक तरीके से हमारा जो साबुन का पेस्ट है एकदम से बनकर रेडी हो जाएगा। फिर हम इसको क्या करेंगे फ्रेंड, अच्छे तरीके से मिला लेंगे। समझ रहे हैं आप मैं यहाँ पर क्या चीज़ बना रही हूँ फ्रेंड? हाँ, मैं यहाँ पर बना रही हूँ हैंड वॉश। हम जो हैंड वॉश खरीदते हैं बहुत ही महंगा होता है। आप घर पर पाँच रुपये साबुन साबुन से बहुत ही बढ़िया तरीके से हैंड वॉश बना सकते हैं। जो हैंड वॉश का जो बोतल होते हैं, एक फानेल की मदद से हम इसके अंदर सारे हैंड वॉश को इस तरह से डाल लेंगे। अगर आप इस तरह से हैंड वॉश बनाएंगे ना, इससे खर्च बहुत ही कम होगा और आपका बहुत दिन तक चलेगा इस हैंड वॉश। मैं आपको हाथों में लगा कर भी दिखाऊंगी फ्रेंड, बहुत ही बढ़िया तरीके से बनकर तैयार हो गया है। जिस तरह से हम हैंड वॉश मार्केट से ख़रीदते हैं ना, उसी तरीके से देखिए हैंड वॉश हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो ये छोटा सा tips फ्रेंड आप भी अप्लाई कीजिएगा, उम्मीद करती हूँ आपको भी काम आएगा।
और मार्केट से बहुत ही महंगा महंगा जो बिकने में हैंड वॉश खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। छोटा छोटा tips अच्छे लगे तो फ्रेंड ज़रूर अप्लाई करके आप भी देखिएगा।